पाडबारह वर्षायह आनंदम उपपद विभक्ति ही अध्यापी आकाशे मेघाह संती यह वर्षा अभवत अता उध्यानम परितह जलमेव अस्ती दूरे एकह मयूरह नृत्यती राघवह मित्रह सह उध्यानम अगच्छत सर्वे बालकाह जले धावन्ती क्रीडन्तिचा मेघाह अस्मभ्यम जलम यच्छंती जलेन ओशधियह व्रिक्षा भलानी पुष्पानी च भवन्ती सत्यम जलम विना जीवनम नास्ती मेघानाम जलम परूपकाराय एवास्ती अधुना व्रिष्ठी ही समाप्ता अतह शोभना ग्रिहात बही गंतुम इच्छती सामातरं प्र किम अहम देवालियम गच्छानी सा सकि भी ही सह देवालियम अगच्छत ताह सर्वह मिलित्वा व्रिक्षान अभितः अधावन व्रिक्षस्य उपरी केचन वानिराह आसन एकह वानिरह शोभनाय कृध्यती शोभना तस्मात वानिरात बिभेती तदा सा सकि भी ही सह ग्रिह रोहन हो अपी विद्यालियात आगच्छत। सह मातरम अवदत। मातह अभंभूख्षितह अस्मी। अहम किम खादानी। माता रोहनम अपृच्छत। अहम तुभ्यं किम यच्छानी। सह वदती। किमपि भक्चनाए यच्छ, माता अवदत, तुभ्यम फलानी रोचंते, त्वम फलानी खाद, तदा माता तस्मै शीगरम फलानी अयच्छत, माता पुत्रे अतिस्नेहती, तदा माता रोहनम अकतियत, रोहन अधुना माम एकम श्लोकम श्रावय रोहन अवदत श्रिनोतु मातः तुश्यन्ती भोजनेर पुत्राह मयूराः घन गर्जितेह साधवः परसंतोशेह खलाः पर विपत्ति भीह माता सस्मितम अवदत अतिशोबनम पुत्र शीघरम भूजनम ददामी रोहनह अपिप्रसन्नह भवती ध्यातव्यम जब वाक्य में किसी विशेश अव्यय अत्वा धातु के कारण क्रिया चिन्धों के अनुसार विभक्ति ना लगाकर कोई विशेश विभक्ति लगाई जाती है तो उसे उप्पद विभक्ति कहते है यथा उद्यानम परितः जलमेव अस्ति इस वाक्य में उद्यान के साथ शश्टि विभक्ति का प्रयोग होना चाहिए था किन्तु परिता की वज़े से दुतिया विभक्ति का ही प्रयोग किया गया है कि प्रयोग कि अवे है